नमस्कार, आप देख रहे हैं दैनिक जागरण और मैं हूं आपके साथ जया तिवारी। israel hamas युद्ध को डेढ़ महीने से भी ज्यादा समय हो चुका है और अब इसके रुकने के संकेत मिल रहे हैं। पांच दिनों का युद्ध विराम शुरू हो रहा है और उम्मीद की किरण जगी है कि आगे भी ये जारी रहेगा। Jagran Global के आज के शो में हम जानेंगे कि इजरायल और हमास के इस युद्ध के सैंतालीस दिनों की पूरी कहानी क्या है, युद्ध विराम के पीछे की इनसाइड स्टोरी क्या है, कैसे ये डेडलॉक टूटा और कैसे युद्ध रुकने की एक उम्मीद जगी है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Jagran Global एक ऐसा शो है जिसमें दुनिया में होने वाली घटनाओं पर विस्तृत रूप से चर्चा की जाती है। आप हर हफ्ते शुक्रवार की शाम पांच बजे इस शो को दैनिक जागरण के इस चैनल पर देख सकते हैं। आप हमें सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी एपिसोड आपसे छूट ना जाए। वापस आते हैं खबर पर। ताजा जानकारियों के मुताबिक इजरायल और हमास की युद्ध में चार दिनों के संघर्ष विराम को सहमति बन गई है और गुरुवार को गाजा पट्टी में लड़ाई रुक गई। समझौते के तहत हमास सात अक्टूबर को अगवा कर बंधक बनाए गए लोगों में से पचास महिलाएं और बच्चे रिहा करेगा। इसके बदले इजरायल अपनी जेलों में बंद एक सौ पचास फिलिस्तीनी महिलाएं और बच्चों को छोड़ेगा। हत्या के आरोप में बंदी किसी भी कैदी की इजरायली जेल से रिहाई नहीं होगी। टाइम्स ऑफ इजरायल के मुताबिक ये डील का सिर्फ पहला फेज होगा जो करीब चार से पांच दिन तक चलेगा। इसके बाद इजरायल ने अगले पचास बंधकों के बदले एक सौ पचास अतिरिक्त फिलिस्तीनियों को रिहा करने के लिए कहा है। हर दस बंधकों की रिहाई पर इजरायल चौबीस घंटे के सीज फायर के लिए तैयार हुआ है। इजरायल और हमास के बीच ये भी समझौता हुआ है कि इजरायली ड्रोन छह घंटे के लिए दक्षिण गाजा पर उड़ान नहीं भरेंगे। इसके अलावा इजरायल ने तीन सौ फिलिस्तीनियों के नाम की एक लिस्ट जारी की है जिन्हें वो रिहा कर सकता है। इसमें ज्यादातर महिलाएं और बच्चों के नाम शामिल हैं। इस समझौते से गाजा में इजरायली हमलों में मारे जा रहे निर्दोष लोगों की जान बचेगी, साथ ही वहां की तेईस लाख आबादी के जीवन की मुश्किलें कम होंगी। अमेरिका और भारत समेत पूरी दुनिया ने इस युद्ध विराम का स्वागत किया है। कहा जा रहा है कि अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन के जोर देने पर कतर ने मध्यस्थता की है।
आज हुए हॉस्टेजेस के रिलीज के समाचार का हम स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि सभी हॉस्टेजेस जल्दी रिहा हो जाएंगे। मानवीय सहायता का समय से और निरंतर पहुंचना आवश्यक है।
बता दें कि सात अक्टूबर को हमास ने इजरायल पर अचानक पाँच हज़ार रॉकेटों से हमला कर दिया था, जिसमें इजरायल के बारह सौ लोग मारे गए थे। जवाब में इजरायल ने हमास के खिलाफ युद्ध का ऐलान कर दिया था और हमास का अस्तित्व खत्म करने की कसम खाई थी। इस युद्ध में ईरान सहित कई मुस्लिम देश हमास का साथ दे रहे थे, तो वहीं अमेरिका इजरायल के साथ खड़ा था। इजरायल और हमास की इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में गाजा शहर की लगभग पूरी तरह विध्वंस हो चुका है। एक अनुमान के मुताबिक गाजा पर इजरायल ने इतनी बमबारी की है कि गाजा शहर सोलह साल पीछे जा चुका है। इसके अलावा इस युद्ध में अब तक फिलिस्तीन के करीब चौदह हजार लोग मारे जा चुके हैं, जिनमें पाँच हजार तीन सौ से अधिक बच्चे हैं। ये यूनिसेफ के आंकड़े हैं। गाजा में सैकड़ों मासूम इलाज के लिए तरस रहे हैं और अगले कुछ महीने में गाजा में मौजूद बच्चों में कुपोषण के खतरे बढ़ सकते हैं। इस समय गाजा में हजारों महिलाएं गर्भवती हैं। माना जा रहा है कि यहां अगले कुछ महीनों में लगभग पाँच हज़ार पाँच सौ गर्भवती महिलाएं शिशु को जन्म देने वाली हैं। अब बात करते हैं इस युद्ध से अब तक दुनिया पर क्या इम्पैक्ट पड़ा है और भविष्य में क्या पड़ सकता है। इसे हम लोग पांच पॉइंट्स में समझते हैं। पहला पॉइंट, सितंबर महीने में भारत ने जी ट्वेंटी समिट का सफल आयोजन किया था। इस समिट में India Middle East Europe corridor पर चर्चा की गई थी, जिस पर इंडिया, अमेरिका, सऊदी अरब, इजरायल और यूरोपियन यूनियन ने अपनी सहमति भी दे दी थी। इस कॉरिडोर के जरिए इंडिया से सऊदी अरब, इजरायल होते हुए यूरोप को एक कॉरिडोर से जोड़ना था, लेकिन इस युद्ध के चलते फिलहाल ये आइडिया सफल होता नहीं दिख रहा है, क्योंकि सऊदी अरब जो कि एक मुस्लिम कंट्री है, वो इस युद्ध के चलते इजरायल के साथ मिलकर शायद ही इस कॉरिडोर पर काम करना चाहेगा। लेकिन अगर ये युद्ध बंद हो जाता है तो ये India Middle East Europe corridor के लिए पॉजिटिव सिग्नल होगा। दूसरा पॉइंट, कई भू राजनीतिक विशेषज्ञों के अनुसार इजरायल हमास युद्ध से रूस को खास बेनिफिट हो रहा है, क्योंकि रूस पिछले डेढ़ साल से यूक्रेन से युद्ध लड़ रहा है। वहीं यूक्रेन अमेरिका और कई यूरोपीय देशों की सहायता से रूस को कड़ी टक्कर दे रहा है। अगर हमास और इजरायल के बीच ये वॉर लंबी चलती है तो अमेरिका इस युद्ध में उलझ जाएगा। इससे रूस यूक्रेन पर एडवांस कर सकता है। तीसरा पॉइंट ये कि दुनिया में तेल संकट आ सकता है। इजरायल और हमास युद्ध की वजह से दुनिया दो गुटों में बंटती नजर आ रही है। जहां अमेरिका इजरायल के साथ खड़ा है तो वहीं ईरान सहित पूरा मुस्लिम वर्ल्ड हमास के साथ खड़ा होता नजर आ रहा है। ईरान ने तो तेल उत्पादक देशों से ये तक कह दिया है कि कोई भी देश इजरायल को तेल ना दे। इसके अलावा अगर ये युद्ध और भी फैला तो ईरान इस युद्ध में आ गया तो दुनिया के सामने बहुत बड़ा तेल का संकट खड़ा हो सकता है, जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। चौथा पॉइंट ये कि चीन पर इस युद्ध का क्या असर होगा। रूस की तरह चीन पर भी पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है और ये जंग जितनी लंबी जाएगी चीन को उतना ही बेनिफिट होगा। चीन को इससे सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इंडिया में जिस I M E C project की बात हुई थी, ये प्रोजेक्ट चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को टक्कर देने वाला था, जिसे इजरायल हमास युद्ध की वजह से I M E C का आइडिया अभी कोलैप्स होता नजर आ रहा है। पांचवा पॉइंट, इस युद्ध से भारत पर क्या असर पड़ेगा। अगर इजरायल और फिलिस्तीन के बीच युद्ध लंबा चलता है तो भारत के सामने समस्या खड़ी हो सकती है कि भारत इस इशू को कैसे हैंडल करे। अभी तक भारत ने इजरायल और फिलिस्तीन के साथ अपने संबंधों को बैलेंस करके रखा है। उम्मीद है आप समझ चुके होंगे कि इजरायल और हमास के युद्ध में पिछले डेढ़ महीनों में क्या कुछ हुआ। ऐसी ही तमाम खबरें देखने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए दैनिक जागरण और आप हमें व्हाट्सएप चैनल पर फॉलो भी कर सकते हैं। नमस्कार।